जय श्री राम। श्री राम मंदाकिनी के तट पर जब इस प्रकार के सार्थक वचन कहकर चुप हो गए, तब भरत श्री राम से बोले, हे नरश्रेष्ठ, आपके तुल्य इस लोक में दूसरा कौन होगा? सब बड़े बूढ़े आपको मानते हैं और धर्म के विषय में संदेह होने पर आप उन लोगों से पूछा करते हैं। ना तो दुख आपको दुखी कर सकता है और ना ही हर्ष आपको हर्षित कर सकता है। ऐसी बुद्धि व सोच रखने वाले मनुष्य को भला क्यों किसी वस्तु के लिए दुख होने लगा? हे राघव, आप देवताओं की तरह सतोगुणी महाधैर्यवान होने के कारण सत्य प्रतिज्ञ हो। आप सब जानने वाले व बुद्धिमान हो। ऐसे गुणों से युक्त होने के कारण आप जीवों की प्रवृत्ति और उनकी निवृत्ति के कारणों को भली भांति जानते हैं। अतः आपको वे दुख भी जो अन्य लोगों को असहनीय हैं नहीं सता सकते। भरत ने श्री राम से फिर ये कहा, मेरे ननिहाल में रहते समय मेरी इस नीच माता ने जो पाप मेरे लिए किया है वह मेरे लिए अनिष्टकारक है। क्या करूं, मैं धर्म बंधन से बंधा हुआ हूँ, नहीं तो मैं इस माता को कठोर दंड दे मार डालता। मैं ऐसे क्या धर्म है और क्या अधर्म जानकर मुझसे यह निंदित कार्य नहीं होगा। पूज्य पिता महाराज परलोकवासी हुए हैं, अतः सबके सामने सभा में उनकी निंदा करना उचित नहीं। किंतु कौन ऐसा पुरुष होगा जो धर्म को जानकर भी स्त्री के प्रेम की कामना से ऐसा पाप कार्य करेगा? हे धर्मज्ञ, यह एक पुरानी कहावत है कि मरने वाले की बुद्धि बिगड़ जाती है। सो महाराज ने यह कर्म करके इस कहावत को सफल करके लोगों के सामने प्रत्यक्ष दिखला दिया। जो पुत्र पिता की भूल चूक को भी ठीक मान लेता है, लोक में वही पुत्र पुत्र माना जाता है। आप उनके पुत्र हो, अतः उनकी भूल चूक पर ध्यान न दें और उनके लोक निंदित कर्म को छिपाइए। कैकई को, मुझे, पिताजी को और हमारे भाई बंधु आदि सबको आप इस अपवाद अर्थात लांछन से बचा लीजिए। हे भाई, कहाँ तो क्षत्रिय धर्म और प्रजा पालन और कहाँ यह जटा धारण कर जन शून्य वनवास में रहना। आप इन परस्पर विरोधी कर्मों को न कीजिए, क्योंकि क्षत्रिय का सर्वप्रथम धर्म यही है कि वह अपना अभिषेक कराए, जिससे वह प्रजा का पालन कर सके। और यदि आप इस प्रकार के शरीर को कष्ट देने वाला धर्म आचरण करना चाहते हैं तो आप चारों आश्रमों, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास के पालन करने का कष्ट भी स्वीकार कीजिए। किंतु हे धर्मज्ञ, गृहस्थ आश्रम को धर्मज्ञ लोग सर्वोत्तम बतलाते हैं, तब आप इस आश्रम को क्यों छोड़ना चाहते हैं? देखिए, क्या विद्या में, क्या पद में और क्या आयु में मैं आपके समान बालक हूँ, तो मैं आपके रहते किस प्रकार पृथ्वी का पालन कर सकता हूँ? मैं बुद्धिहीन और सद्गुणहीन हूँ और मैं आपके बिना रह भी नहीं सकता। फिर राज्य करने की बात तो जाने ही दीजिए। अतः आप पिता के इस संपूर्ण उत्तम राज्य का बंधु बांधवों सहित धर्म से पालन कीजिए। यहीं पर मंत्रों के जानने वाले गुरु वशिष्ठ, मंत्रीगण और प्रजाजन सहित वैदिक मंत्रों से आपका अभिषेक कर देंगे और आप अभिषिक्त होकर हम लोगों के साथ ayodhya में राज करने को चलें। हे राघव, आपको वनवास दिलाने का जो कलंक मेरी माता को लगा है, उस पाप को आप धो दीजिए और पूज्य पिताजी को भी पाप से बचाइए। मैं आपसे अपना मस्तक नवाकर आपसे यह याचना कर रहा हूँ कि आप मेरे और सब भाई बंधुओं के ऊपर दया कीजिए। यदि मेरी इस प्रार्थना को अस्वीकार कर यहाँ से आप दूसरे वन को चले जाएंगे तो मैं भी आपके साथ ही चलूंगा। यद्यपि भरत इस प्रकार गिड़गिड़ाकर और चरणों पर अपना मस्तक रखकर श्री राम को मना रहे थे, फिर भी श्री राम पिता के वचन पर ऐसे दृढ़ थे कि वे जरा भी विचलित न हुए और उन्होंने ayodhya लौटने के लिए मना कर दिया। जो लोग वहां उपस्थित थे वे श्री राम के विचार की दृढ़ता को देख दुख व प्रसन्नता में एक साथ मग्न हो गए। वे दुखी तो इस बात से थे कि श्री राम ने ayodhya जाना स्वीकार नहीं किया और प्रसन्न इस बात से थे कि श्री राम दृढ़ विचारों वाले हैं। जब भरत ने फिर से कुछ कहना चाहा तब श्री राम भरत से बोले, हे भरत, पूर्व काल में जब हमारे पिता दशरथ जी तुम्हारी माता कैकेयी से विवाह करने गए थे, तब तुम्हारे नाना से उन्होंने यह प्रतिज्ञा की थी कि तुम्हारी बेटी के गर्भ से जो पुत्र उत्पन्न होगा वही मेरे राज्य सिंहासन पर बैठेगा। इसके अतिरिक्त देवासुर संग्राम में भी तुम्हारी माता के उपकार से संतुष्ट हो पिताजी ने उन्हें दो वरदान दिए थे, इसलिए तुम्हारी माता ने पिताजी को वचनबद्ध कर उनसे वही दोनों वरदान मांगे। एक वर से तुम्हारे लिए राज्य और दूसरे से मेरे लिए वनवास। महाराज ने भी माता कैकेयी के मांगने पर इन दोनों वरों को देकर अपनी प्रतिज्ञा पूरी की। उसी वरदान के कारण पिता की आज्ञा से मैंने चौदह वर्ष वन में रहना स्वीकार किया। अतः हे भरत, तुम भी अपना शीघ्र राज्याभिषेक करवाकर मेरी तरह पिताजी को सत्यवादी बनाओ। सुना है कि पूर्व काल में गय नाम के एक यशस्वी राजा गया प्रदेश में यज्ञ करते थे। उन्होंने अपने पितरों से यह वचन सुने थे कि पुत्र पिता को नर्क से मुक्ति दिलाता है और इसके लिए वह अपने पिता के पूर्व में किए अधूरे इष्ट कार्यों को पूरा करके उन्हें स्वर्ग में भेज सब प्रकार से पितरों की रक्षा करता रहता है। इसलिए उसको पुत्र कहते हैं। और इसी उद्देश्य से लोग विद्वान और गुणवान बहुत से पुत्रों की चाहना करते हैं कि उनमें से कोई तो पुत्र गया जाकर श्राद्ध आदि द्वारा पितरों का उद्धार करेगा। हे भरत, तुम भी पिताजी का नर्क से उद्धार करो और shatrughan को तथा प्रजा को साथ लेकर ayodhya जाओ और राज सिंहासन संभालो। यह अमित बुद्धि वाले shatrughan तुम्हारे सहायक रहेंगे और सर्वलोकों में प्रसिद्ध यह lakshman मेरी सहायता करेंगे। इस प्रकार महाराज दशरथ के हम चारों पुत्र महाराज दशरथ को सत्यवादी करें, अतः अब तुम दुखी मत हो। इस प्रकार से जब श्री राम भरत को समझा रहे थे तो वहां उपस्थित जावाली नाम के एक श्रेष्ठ ब्राह्मण ने धर्म से विरुद्ध ये वचन कहे, महाराज, आप तो ऐसे वचन न कहिए, क्योंकि आप श्रेष्ठ बुद्धि वाले हैं। जरा सोचिए तो कौन किसका बंधु है और कौन किसका कुछ बिगाड़ सकता है। यह प्राणी अकेला जन्म लेता है और फिर उसे अकेला ही नष्ट भी होना होता है। यह मेरी माता है, यह मेरा पिता है, ऐसा संबंध मानकर जो पुरुष इन संबंधों से बंधा होता है उसे पागल की तरह ही समझना चाहिए। अगर विचार पूर्वक देखा जाए तो सचमुच कोई भी किसी का नहीं है। जिस प्रकार कोई मनुष्य अपने गांव से दूसरे गांव को जाता हुआ कहीं मार्ग में ठहर जाता है और अगले दिन उस स्थान को छोड़ चल देता है, इसी प्रकार माता पिता, घर और धन आदि संपत्ति के साथ भी मनुष्य का थोड़ी देर का टिकाऊ संबंध है। अतः सज्जन लोग इनमें आसक्त नहीं होते। आप पिता के राज्य को छोड़ इस मार्ग पर जो दुख देने वाला और बहुत से कष्टों से परिपूर्ण है, पर क्यों चलना चाहते हैं? आप तो ayodhya चलकर अभिषेक करवाइए। ना तो अब दशरथ आपके कोई हैं और ना ही आप दशरथ के कोई हैं। महाराज को जहां जाना था वहां चले गए, क्योंकि मरणशील प्राणियों की यही नियति है कि उन्हें एक दिन जाना ही पड़ता है। तुम व्यर्थ ही इस झूठे संबंध को लेकर पीड़ित हो रहे हो। देखिए, जो लोग पितरों के उद्देश्य से प्रतिवर्ष श्राद्ध कार्य करते हैं, उससे लोग अन्न का कैसा नाश करते हैं। भला कहीं कोई मरा हुआ भी भोजन करता है? यदि एक का खाया हुआ अन्न दूसरे के शरीर में पहुंच जाता तो राहगीर को रास्ते में भोजन करने के लिए भोज्य पदार्थ अपने साथ ले जाने की आवश्यकता ही न पड़ती, क्योंकि उसके संबंधी उसके नाम पर घर पर ही श्राद्ध कर दिया करते और वही उस राहगीर को भोजन का काम देता और वह बोझ ढोने से बच जाता।
हे श्री राम, अन्य उपायों से धन अर्जित करने में कष्टों को देखकर दूसरों का धन हरने में चतुर लोगों ने लोगों को वश में करने के लिए धर्म ग्रंथों में लिख रखा है कि यज्ञ करो, दान दो, दीक्षा लो, संन्यास लो। वास्तव में इस लोक के अतिरिक्त परलोक आदि कुछ भी नहीं है, इसे आप भली भांति समझ लीजिए। आप सुखदायक राज्य को ग्रहण कीजिए और अन्य बातों को भुला दीजिए। जावाली की बातें सुन श्री राम ये वचन बोले, आपने मुझे प्रसन्न करने के लिए जो बातें कही हैं वे कार्य रूप में परिवर्तित करने के लिए अनुपयुक्त हैं और न्याय मार्ग के विरुद्ध होने पर भी साधारण दृष्टि से देखने पर योग्य जान पड़ती हैं, किंतु मर्यादा रहित पाप आचरण से युक्त चरित्रहीन और साधु संबंध शास्त्रों के विरुद्ध आचरण वाले पुरुषों का सज्जनों के समाज में आदर नहीं होता, क्योंकि चरित्र ही अकुलीन को कुलीन, भीरु को वीर और अपवित्र को पवित्र बनाता है। यदि मैं श्रेष्ठ पुरुषों की मर्यादा में रहकर असभ्यों की तरह वैदिक धर्म को छोड़कर लोगों में दोगलापन बढ़ाने वाले आपके बतलाए हुए धर्म को ग्रहण करूंगा तो उचित और अनुचित को जानने वाले कौन से ज्ञानी पुरुष मुझ दुराचारी और लोक निंदित का सम्मान करेंगे? जब मैं ही स्वेच्छाचारी हो गया तब अन्य सब लोग अपनी मनमानी करेंगे, क्योंकि जैसा आचरण राजा का होता है वैसा ही आचरण प्रजा का हो जाता है। यथा राजा तथा प्रजा कहावत प्रसिद्ध ही है। देखो, ऋषि और देवता लोग सत्य को उत्कृष्ट मानते हैं। मिथ्यावादी पुरुष से लोग वैसे ही डरते हैं जैसे सांप से। सत्य से ही ईश्वर की प्राप्ति होती है, सत्य से ही लक्ष्मी धन धान्य मिलता है, सत्य से ही स्वर्ग प्राप्ति होती है, सत्य ही सब सुखों का मूल है। सत्य से बढ़कर और कोई वस्तु नहीं है जिसका आश्रय लिया जाए। दान, यज्ञ, तप और वेद ये सब सत्य हैं, अतः सबको सदा सत्य का पालन करते रहना चाहिए। आपके बतलाए हुए क्षत्रिय धर्म को, जिसमें धर्म तो नाम मात्र का है और अधर्म प्रचुर मात्रा में है, को मैं त्याज्य समझता हूँ, क्योंकि ऐसे अधर्म रूपी धर्म का सेवन तो नीच, निष्ठुर, लोभी और पापी लोग ही किया करते हैं। आपने अपने मन में निश्चय कर जिसे उचित समझ रखा है और जिसको करने के लिए आप मुझे उचित वचन कहकर अनुरोध कर रहे हैं, वह कार्य सर्वथा अनुचित है। मैं जब पिता से वनवास की प्रतिज्ञा कर चुका हूँ तो अब मैं क्यों उस प्रतिज्ञा को भंग कर भरत का कहना मानूं?
श्री राम जावाली के नास्तिकता भरे वचन सुन उनको सहन न कर सके और उन वचनों की निंदा करते हुए उनसे फिर बोले, हे जावाली, सत्य बोलना, अपने अपने वर्ण और धर्म का पालन करना, समय पर पराक्रम दिखाना, प्रिय वचन बोलना, ब्राह्मण देवता और अतिथियों का पूजन करना, इन कर्मों के करने से साधुजन स्वर्ग की प्राप्ति बतलाते हैं। इसलिए ब्राह्मण लोग इसका अर्थ समझकर व सावधानी पूर्वक समस्त धर्मों का पालन करते हुए ब्रह्मलोक आदि की आकांक्षा करते हैं। जो धर्म अनुष्ठान में सदा तत्पर रहते हैं, जो तेजस्वी हैं, जो हिंसा नहीं करते, जो सत्संगी हैं, ऐसे वशिष्ठ आदि प्रधान मुनि ही संसार में सबके पूज्य होते हैं, ना कि आप जैसे नास्तिक लोग। जब श्री राम ने क्रोध में भरकर जावाली से ऐसे वचन कहे, तब जावाली विनय पूर्वक आस्तिक वचन बोले, हे श्री राम, मैं नास्तिक जैसी बातें नहीं करता और ना ही कहता हूँ और ना मैं स्वयं नास्तिक हूँ, परंतु समय की आवश्यकता अनुसार मैं आस्तिक अथवा नास्तिक हो जाता हूँ। यह समय ही ऐसा था कि मुझे नास्तिकों जैसे वचन कहने पड़े। मैंने यह वचन आपको प्रसन्न करने और आपको वन से लौटा लेने के लिए कहे थे। वशिष्ठ जी ने जब देखा कि श्री राम जावाली की बातों से क्रुद्ध हो गए हैं, तब वे श्री राम से बोले, जावाली प्राणियों के आवागमन को मानते हैं, तुमको लौटाने के लिए ही उन्होंने ऐसी बातें कही थी। वैसे भी इक्ष्वाकु वंश में ज्येष्ठ राजकुमार ही राजा होता चला आया है। ज्येष्ठ राजकुमार के विद्यमान रहते छोटे को राजगद्दी नहीं मिल सकती। अतः आप अनेक राज्यों से युक्त पृथ्वी का शासन करो। राजपुरोहित वशिष्ठ जी फिर श्री राम से बोले, हे राम, पुरुष जब जन्म लेता है तब उसके तीन गुरु होते हैं, माता, पिता और आचार्य। माता पिता तो केवल शरीर को जन्म देते हैं और आचार्य बुद्धि देता है, अतः वह गुरु कहलाता है। मैं तुम्हारे और तुम्हारे पिता का आचार्य हूँ। मैं जो कहता हूँ उसे तुम मानो और सज्जनों के कथन का उल्लंघन मत करो। गुरु वशिष्ठ जी के इस प्रकार कहने पर श्री राम ने उत्तर दिया, माता पिता अपने पुत्र की जो सेवा या उपकार करते हैं उसके बदले में उनका उपकार उतारना सहज नहीं है, क्योंकि वे अपनी सामर्थ्य से अधिक पुत्र को उत्तम भोजन वस्त्र आदि देते हैं, मधुर से मधुर वचन कहकर लाड़ प्यार करते हैं और अपने पुत्र की उन्नति व उसकी लंबी आयु के लिए अनेक उपाय करते हैं। श्री राम का यह वचन सुनकर भरत उदास हो सुमंत्र से बोले, हे सारथी, तुम इस चबूतरे पर कुशों को बिछा दो। जब तक मेरे ज्येष्ठ भ्राता श्री राम मेरे ऊपर प्रसन्न ना होंगे, तब तक मैं इन्हीं कुशों पर धरना देकर बैठा रहूंगा। यह सुन सुमंत्र श्री राम के मुख की ओर उनकी अनुमति के लिए देखने लगे। तब भरत उदास हो स्वयं ही कुश बिछाकर श्री राम के सामने धरना देकर बैठ गए। तब श्री राम भरत से कहने लगे कि क्षत्रियों के लिए धरना देना उचित नहीं है, अतः तुम इस कठोर व्रत को त्याग कर शीघ्र ही ayodhya को प्रस्थान करो। तब भरत उसी प्रकार धरना दिए बैठे रहे और चारों ओर बैठे हुए पुरवासी की ओर देखकर बोले, तुम सब लोग श्री राम से क्यों कुछ नहीं कहते? तब सभी पुरवासी भरत से बोले, हम श्री राम से आग्रह नहीं कर सकते, क्योंकि श्री राम पिता की आज्ञा पालन हेतु दृढ़ संकल्प लिए हुए हैं। हम लोगों में यह सामर्थ्य नहीं कि इनको तुरंत लौट चलने के लिए कहें। तब श्री राम भरत से बोले, इन बातों को सुनकर इन पर भली भांति विचार करो और धरने से उठ जाओ। यह बात सुन भरत उठे और आचमन कर यह वचन बोले, हे ब्राह्मणों, हे पुरजनों, हे क्षत्रिय वैश्यों, मेरी बात सुनो। ना तो मैंने पिता से राज्य मांगा और ना मैंने अपनी माता को कुछ सिखाया पढ़ाया और ना ही मुझे श्री राम के वनवास का कुछ भी हाल मालूम था। यदि पिता की आज्ञा अनुसार वनवास करना आवश्यक ही है तो मैं श्री राम का प्रतिनिधि बन चौदह वर्ष वन में वास करूंगा और श्री राम मेरे प्रतिनिधि बन ayodhya में जाकर राज्य करेंगे। धर्मात्मा श्री राम भरत के इन सत्य वचनों से विस्मित हो पुरजन और जनपद वासियों की ओर देखकर बोले, हमारे पिता महाराज दशरथ ने अपने जीते जी यदि कोई वस्तु बेच डाली या मोल ली या किसी के यहाँ कोई वस्तु धरोहर के रूप में रख दी, तो यह बात मेरे और भरत के अधिकार से बाहर है कि उनकी भेंट की हुई वस्तु वापस ले ले। अतः मैं सज्जन जनों से निंदा कराने हेतु यह दुष्कर्म न करूंगा कि भरत को अपना प्रतिनिधि बना वन को भेज दूं। मैं जानता हूं कि भरत द्वारा राज्य शासन होने से किसी प्रकार की क्षति नहीं हो सकती और मैं यह भी कहता हूं कि जब मैं वन से लौट कर आऊंगा तब मैं अपने भाई भरत के साथ राज्य का शासन भार ग्रहण करूंगा। अतः हे भरत, महाराज से माता कैकेयी ने जो वर मांगा था उस वर के अनुसार कार्य किया और पिताजी को असत्य कथन से मुक्त किया। तुम भी माता कैकेयी को दिए हुए दूसरे वर के अनुसार राज्य ग्रहण कर महाराज को झूठी बातों के दोष से मुक्त करो। उस समय वहां जो ऋषि आए हुए थे, वे अतुल तेजस्वी दोनों भाइयों का यह रोमांचक मिलन देख विस्मित हुए और कहने लगे कि ये दोनों राजकुमार जिन महाराज दशरथ के पुत्र हैं, वे धन्य हैं। इन दोनों की बातचीत सुन यह इच्छा हो रही है कि इन दोनों की वार्तालाप हम बार बार सुने। फिर वे ऋषिगण जो रावण का वध शीघ्र करवाना चाहते थे, भरत से एक स्वर में बोले, हे भरत, तुम्हें वही करना चाहिए जो श्री राम तुमसे करने को कह रहे हैं, और हम सब भी यही चाहते हैं कि श्री राम अपने पिता के वचन रूपी ऋण से मुक्त हो जाएं। श्री राम ने उन ऋषियों के इस कथन से प्रसन्न हो उनसे कहा कि आपने भली भांति मेरा धर्म बचाया। उस समय भरत डर कर हाथ जोड़कर श्री राम से बोले, हे राघव, राज्य पालन का अधिकार ज्येष्ठ पुत्र को ही प्राप्त होता आया है। कुल की इस प्रथा पर भली भांति विचार कर आपको मेरी प्रार्थना पूरी करनी चाहिए। इस बड़े राज्य की अकेली रक्षा करने का मुझमें साहस नहीं होता। समस्त ayodhya नगरी एकमात्र आप ही के राज्य शासन की प्रतीक्षा कर रही है। तब श्री राम ने भरत से यह वचन बोले, चंद्रमा की शोभा भले ही चंद्रमा को छोड़ दे, हिमालय भले ही हिम छोड़ दे, किंतु मैं पिता की प्रतिज्ञा को नहीं छोड़ सकता। श्री राम के ऐसा कहने पर तब वशिष्ठ जी ने उन्हें अपनी स्वर्ण भूषित खड़ाऊ को देने को कहा और कहा कि तुम्हारी ये खड़ाऊ तुम्हारे प्रतिनिधि के समान रहेगी। तब भरत श्री राम से कहने लगे, हे आर्य, इन स्वर्ण पादुकाओं पर आप अपने चरण रखिए, क्योंकि ये ही दोनों पादुकाएं सबकी रक्षा और शांति व्यवस्था बनाए रखेंगी। भरत के ये वचन सुन श्री राम ने वे खड़ाऊ अपने पैरों में पहन ली और फिर उनको उतार कर भरत को दे दी। तब भरत ने भक्ति सहित उन दोनों खड़ाओं को प्रणाम कर श्री राम से कहा कि आज से लेकर चौदह वर्ष तक जटा चीर धारण कर और कंद मूल फल खाकर आपके आगमन की प्रतीक्षा करूंगा। हे रघुनंदन, मैं नगर के बाहर ही रहूंगा और सब राजकार्य आपकी खड़ाओं को अर्पित कर मैं राज्य का प्रबंध करता रहूंगा।
परंतु जिस दिन चौदहवां वर्ष पूरा होगा, उस दिन भी यदि आपको मैंने ayodhya में न देखा तो मैं अग्नि में गिरकर भस्म हो जाऊंगा। भरत की इस बात को सुन श्री राम ने तथास्तु कहकर चौदह वर्ष पूर्ण होते ही लौट आने की प्रतिज्ञा की। फिर भरत और shatrughan को आदरपूर्वक हृदय से लगाकर श्री राम भरत से यह बोले कि देखो, माता कैकेयी की रक्षा करना, उन पर कभी क्रोधित मत होना, इसके लिए तुम्हें मेरी और sita की शपथ है। तब भरत ने उन सुंदर खड़ाओं का भली भांति पूजन किया। फिर श्री राम की खड़ाओं को उस हाथी के मस्तक पर रखा जिस पर महाराज दशरथ सवार हुआ करते थे। शोक से विकल होने के कारण माताओं में से किसी भी माता के मुख से श्री राम के प्रति एक बात भी ना निकल सकी। श्री राम भी सब माताओं को प्रणाम कर रोते बिलखते कुटी के भीतर चले गए। फिर भरत ने हाथी के मस्तक से खड़ाऊ उतार कर अपने मस्तक पर रखी और प्रसन्न होते हुए shatrughan को साथ ले रथ पर सवार हुए। वशिष्ठ, वामदेव, जावाली आदि ऋषि व मंत्री आगे आगे चले। चित्रकूट से चलकर भरत वापसी में भरद्वाज जी के आश्रम में पहुंचे। आश्रम पहुंच भरत रथ से उतर पड़े और भरद्वाज को प्रणाम किया। तब भरद्वाज ने प्रसन्न होकर भरत से पूछा, हे तात, क्या तुम्हारी श्री राम से भेंट हुई? तब भरत ने चित्रकूट के वन में श्री राम से जो जो बातें हुई वे सब उन्होंने भरद्वाज को बताई और यह भी बताया कि किस प्रकार उन्होंने अपनी खड़ाऊ दी। यह सुनकर भरद्वाज जी ने भरत से कहा कि जिनके तुम जैसे धर्मात्मा और धर्म वत्सल पुत्र हैं, वे महाबाहु दशरथ अजर अमर हैं। इस प्रकार के वचन सुन भरत हाथ जोड़ उनके चरण छू उनसे विदा होकर मंत्रियों सहित ayodhya को लौट गए। मुझे सुनने के लिए धन्यवाद। आपको यह कैसा लगा, अपने विचार अवश्य ही बताएं।